हेलो स्टूडेंट्स, आज हम संधि प्रकरण के बारे में बताएंगे। तो सबसे पहले संधि का मतलब क्या होता है? संधि का अर्थ होता है जोड़, मेल। मतलब जैसे दो वर्णों का जब मेल होता है तो उसमें जो परिवर्तन होता है उसे संधि कहते हैं, है ना। देखिए क्या, जैसे मान लीजिए कि दूध हो गया और मट्ठा हो गया, दोनों को मिला दिया तो क्या हो गया, दही बन गया, है ना। दूध और मट्ठे के मेल से क्या हो गया, चेंज हो गया ना, दूध रहा ना मट्ठा रहा, क्या हो गया, दही हो गया। तो ये परिवर्तन ही तो संधि में भी ऐसे होता है, दो वर्ण मिलेंगे उनमें चेंजेज आ जाते हैं, तो यही संधि कहलाती है। स्टूडेंट्स, सबसे पहले संधि बताने के पहले हम आपको वर्णमाला, हिंदी वर्णमाला के बारे में बताते हैं। तो हिंदी वर्णमाला में स्वर ग्यारह हैं। अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ऋ, ए, ऐ, ओ, औ। तो छोटा आ, छोटी ई, छोटा उ और री ऋषि, ये चार जो आपके मूल स्वर कहे जाते हैं, ह्रस्व स्वर इनको कहा जाता है। तो ह्रस्व स्वर का मतलब होता है छोटे स्वर। बड़ा आ, बड़ी ई और बड़ा उ, ये दीर्घ स्वर हैं। दीर्घ का अर्थ होता है बड़ा। ए, ऐ, ओ, औ, इनको संयुक्त स्वर कहा जाता है। तो बच्चों, जैसे छोटा आ और बड़ा आ, इनको हम सजातीय कह देंगे, एक ही जाति के, एक ही परिवार के। छोटी ई और बड़ी ई, ये भी एक ही परिवार के हो गए। छोटा ऊ और बड़ा ऊ एक ही परिवार के, मतलब जैसे छोटा भाई बड़ा भाई, छोटी बहन बड़ी बहन, ठीक है। तो इनका ये, इनकी प्रक्रिया क्या है, जब ये आपस में मिलते हैं तो क्या है, ये बड़े हो जाते हैं। वही सीधी सी बात है, कोई भी व्यक्ति है, छोटा भाई और बड़ा भाई जहाँ दोनों एक साथ में होंगे तो किसको प्रायोरिटी मिलेगी, किसको ज़्यादा रिस्पेक्ट मिलेगा, बड़े को मिलेगा, है ना। छोटी बहन और बड़ी बहन है तो रिस्क यहाँ पर किसको रिस्पेक्ट पहले मिलेगा, बड़े को मिलेगा। तो यही कंडीशन इनमें होती है कि छोटा चाहे आगे आए या पीछे आए, है ना, अगर दोनों मिल गए तो वहाँ पर क्या है, किसको मिलेगा रिस्पेक्ट, बड़े को मिलेगा। It means मतलब जो छोटा आ या बड़ा आ जब आपस में मिलते हैं, चाहे कोई आगे हो या पीछे हो, तो वो बड़ा आ हो जाता है। इसी तरह से छोटी बड़ी आपस में मिलते हैं तो बड़ी हो जाता है, छोटा ऊ और बड़ा ऊ मिलता है तो बड़ा ऊ हो जाता है।
इसके बाद आगे हम चर्चा करते हैं कि आखिरकार ए और ए कैसे बना और ओ और औ कैसे बना। तो जब छोटा आ या बड़ा आ के बाद में छोटी ई या बड़ी ई आती है है ना, तो ए बन जाता है। इसी तरीके से छोटा आ बड़ा के बाद में अगर ए आ गया तो फिर ए हो जाता है। छोटा आ या बड़ा आ के बाद में अगर छोटा ऊ या बड़ा ऊ आती है तो ओ हो जाता है, और छोटा आ बड़ा आ के बाद में अगर ओ आ जाता है तो फिर औ हो जाता है। तो इस तरीके से ए, ऐ, ओ, औ कैसे बन गए ये आपको मालूम हो गया। मतलब मूल स्वर केवल छोटा आ, छोटी ई, छोटा ऊ और ऋषि है, चार हैं, है ना। तो इन मूल स्वरों के मिलने से फिर दीर्घ हो जाते हैं, बड़े हो गए, और इसके बाद में क्या है, संयुक्त हो गए। तो ये प्रोसेस है, ठीक है। तो आप समझ गए कि नहीं समझ गए? मतलब क्या है, जब छोटा यहाँ पर बड़ा आ, बड़ी ई और बड़ा ऊ हो जाए वही दीर्घ कहलाता है। हुँ? तो दीर्घ संधि में हम आपको ये बताएंगे। हुँ? इस बात का भी ध्यान रखिएगा कि ए कैसे बन जाता है। छोटा आ बड़ा के बाद में जब छोटी ई बड़ी आती है तब ए आ जाता है। ओ कैसे बन जाता है, छोटा आ बड़ा आ के बाद में छोटा ऊ या बड़ा ऊ आ जाएगी तो ओ बन जाएगा। तो ए और ओ हो गया, है ना। अब इसके बाद क्या वृद्धि है, इसके आगे की बात अगर आएंगे, आगे मतलब आए, यहाँ पर ए के बाद आए और औ कैसे बनता है, तो ए और औ की बात जब आती है बच्चों तो इसके लिए क्या है, मतलब छोटा बड़ा के बाद में ए अगर आ जाएगा तो ए हो जाएगा, और छोटा बड़ा के बाद में अगर ओ आएगा तो औ हो जाएगा। तो आपको मैंने अभी स्वर के बारे में बताया। आफ्टर then मैं आपको व्यंजन कॉन्सोनेंट के बारे में बताता हूँ। स्टूडेंट्स, कॉन्सोनेंट हिंदी में थर्टी थ्री होते हैं, अलग अलग किताबों में आपको अलग अलग देखने को मिलेगा, लेकिन अभी हम आपको जो बेसिक चीज़ें हैं उसको हम बता रहे हैं कि थर्टी थ्री होते हैं और उनमें से स्पर्शी ट्वेंटी फाइव होते हैं। आपके सामने ये चार्ट बना हुआ है। इस चार्ट में जब आप देखेंगे तो हमने क्या one two three four five करके लिखा है। तो इसमें क्या पहला यहाँ पर वर्ग का जैसे पहला अक्षर है, दूसरा अक्षर, तीसरा, चौथा, पांचवा, इसके लिए बताने के लिए काउंटिंग है। तो जैसे इसे जैसे का, ख, ग, घ, अंग, ये पूरे के पूरे का वर्ग कहलाते हैं। मतलब जो ग्रुप लीडर होता है, है ना, का है आगे, जो शुरू के पहले नंबर में जो अल्फ़ाबेट हैं उसी अल्फ़ाबेट के अकॉर्डिंग क्या उनका नाम रख दिया गया, मानी का वर्ग। का वर्ग मतलब क्या हो गया, क, ख, ग, घ, अंग, चा वर्ग मतलब चा, छा, जा, झा, इया। टा वर्ग का मतलब टा, ठा, डा, ढा, अड़ा। ता वर्ग का मतलब ता, था, दा, धा, ना। पा वर्ग का मतलब है पा, फा, बा, भा, म। अगर आपसे पूछा जाए कि वर्ग के पहले अक्षर कौन कौन से हैं तो का, च, ट, त, प। वर्ग का दूसरा अक्षर कौन है? खा, छा, ठा, था और फ। वर्ग का तीसरा अक्षर कौन है? गा, जा, ड़, द और ब। वर्ग का चौथा अक्षर कौन है? घ, झ, ढ, ध और भ। वर्ग का पांचवा अक्षर कौन से है? वर्ण है तो अंगा, इया, ड़, ना और मा। तो इस तरीके से वर्ग वर्ग के पहले वर्ण है, वर्ग का दूसरा वर्ण है, वर्ग के तीसरे वर्ण है, वर्ग के चौथे वर्ण है और वर्ग के पांचवें वर्ण। इस तरीके से हम इसको क्या है, दिमाग में रखेंगे, है ना। जब हम इसे आपको बताएंगे तो समय क्या आपको इन सब चीज़ों को ध्यान में रखना है। अंतस्थ, अंतस्थ में जो होते हैं या, रा, ला, वा। अंतस्थ का मतलब बीच में, चूंकि क्या ये स्पर्शी और ऊष्म के बीच में होते हैं इसलिए इनको अंतस्थ कहा जाता है। इसके बाद है तीनों प्रकार के सा और हा, ये ऊष्म वर्ण में आते हैं। बच्चों इस तरीके से ये हिंदी जो है कि जो में जो व्यंजन है ये थर्टी थ्री हुए, ठीक है। अब आपको संधि की पहचान बता रहे हैं कि जैसे आपको सबसे पहले आप देखिए बिना किसी रूल्स को पढ़े, है ना, बिना किसी टेंशन के आप क्या है संधि को कैसे पहचानें, इस बात पर हम अभी जो है आपको बता रहे थे, है ना, कि देखिए कैसे आप पहचानेंगे। तो पहचान आपके सामने हमने बता दिया। देखिए हमने लिख दिया है वन और प्लस टू कर दिया है, माने पहला भाग और दूसरा भाग। देखिए संधि जो होती है इसमें क्या है, इसमें दो टुकड़े होते हैं। जब दो टुकड़े हुए तो पहला हिस्सा हो गया, दूसरा हिस्सा हो गया। तो आपके जो पहले हिस्से में अगर कोई भी लास्ट में कोई भी सिंबल नहीं है, कोई भी निशान नहीं है, it means वह क्या है, स्वर संधि है। अगर पहले हिस्से में जैसे हम आपको देखें हलंत है, सिंबल बना हुआ है ना, ये ये हलंत है, इस हलंत को अगर आपने देख लिया ये हलंत है, अगर ये इस, इस हलंत की बात अगर कही जाए तो ये हलंत है, तो इस हलंत में क्या है, आप समझिए कि क्या ये व्यंजन संधि है, ठीक है। और अगर क्या हो गया, इसके बाद अगर आपको क्या है, दो बिंदियाँ रखें, विसर्ग है, तो विसर्ग है तो समझो कि विसर्ग संधि है। कुछ कोई सिंबल नहीं है पहले पार्ट में, इसका मतलब स्वर संधि है। अगर पहले पार्ट में हलंत है तो व्यंजन संधि है, और अगर पहले पार्ट में डॉट लगा है, विसर्ग लगा है, तो मतलब क्या है, विसर्ग संधि है। अब डेफिनेशन की बात कह दी जाए कि स्वर संधि कहाँ पर होगी, जब दो स्वर वर्णों में मेल होता है, स्वर प्लस स्वर इक्वल टू स्वर संधि। दो स्वर वर्णों में जब मेल होता है तो स्वर संधि होती है। व्यंजन संधि कब होगी बच्चों, जब व्यंजन वर्णों के साथ में स्वर वर्ण या कि व्यंजन वर्ण आते हैं तो व्यंजन संधि होती है। हम्म? विसर्ग संधि कब होती है, जब विसर्ग के बाद में स्वर वर्ण आ जाए या कि फिर क्या आ जाए, व्यंजन वर्ण आ जाए, तो विसर्ग संधि होती है। बच्चों आप लोगों को हमेशा ध्यान रखना, विसर्ग का मतलब जैसे डबल डॉट आप देखते नहीं हैं, ये जो है ये विसर्ग का सिंबल है, हा जिसे बोला जाता है, है ना, हा जैसे इसका उच्चारण होता है। इस चीज़ का ध्यान रखिए, जो व्यंजन वर्ण होते हैं आपके, उसमें जैसे क्या का बोला गया है, का, का मतलब का में और आ मिला है, है ना, खा है तो खा में आ मिला है, मतलब कोई हर जो हो तो कॉन्सोनेंट एक्चुअली में क्या है, वो क्या होता है, वावेल के बिना जो है, वावेल के बिना वो बोले ही नहीं जाते हैं, उसमें वावेल्स होता है चाहे कोई भी हो, ठीक है। तो आपको हमने बताया कि जैसे किस तरीके से उसके अंदर वर्ण जो तो स्वर जुड़े होते हैं। स्टूडेंट्स आफ्टर then हम आपसे अब जो है अभी चर्चा जो कर रहे थे, अब हम आपसे हम स्वर संधि के बारे में चर्चा करेंगे। और स्वर संधि में जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था कि स्वर प्लस स्वर इक्वल टू स्वर संधि, माने जब दो स्वर के बीच में आपस में मिलते हैं, स्वर वर्ण आपस में मिलते हैं। अब स्वर वर्ण कौन से हो गए, मैंने आपको बता दिया था, छोटा आ, बड़ा आ, छोटी बड़ी, छोटा बड़ा उ, ए ए ओ, बस और औ तक, ये आपस में जब मिलते तो स्वर संधि होती है। तो इसके प्रकार, पहला प्रकार दीर्घ स्वर है। तो दीर्घ स्वर संधि, इसकी पहचान क्या है, इसकी पहचान दीर्घ मतलब बड़ा, तो बड़ा आ, बड़ी ई और बड़ा उ की मात्रा जहां पर होगी। आप जहां पर देखिए, जहां पर क्या बड़ा आ की मात्रा है, बड़ा ई की मात्रा है, बड़ा उ की मात्रा है, तो उसमें क्या उसके दो टुकड़े, वहां से क्या दो टुकड़े करिए, और दो टुकड़े करने के बाद अगर उनके सार्थक मतलब दोनों वर्ड के क्या मीनिंग कुछ निकल रही है, it means वहां पर क्या ब्रेक है, वहां पर से टुकड़े किए जा सकते हैं, ठीक है। जैसे मतानुसार, मत प्लस अनुसार, आपने देखा मता लिखा है तो यहाँ पर क्या बड़ा की मात्रा यहाँ से काटा जा सकता है, तो मत प्लस अनुसार मतानुसार।
ओके स्टूडेंट्स, आफ्टर then जो आपके बुक में ढेर सारे एग्जाम्पल्स दिए हैं उस एग्जाम्पल्स को आपके प्रैक्टिस करना है। मेरा अभी मैं आपको केवल रूल्स बता रहा हूँ, किताब में भी किताब रूल्स दिए गए हैं, लेकिन इसमें मैंने आपको बताने का प्रयास किया है कि किस तरीके से क्या है। आप देखिए, चाहे छोटा आ या बड़ा आ, या आगे फिर छोटा या बड़ा आए, कुछ भी हो, हम्म? तो आगे अभी क्या है, चाहे छोटा छोटा मिलकर बड़ा हो जाता है। यहाँ पर आप देखिए बुक में आप पेज नंबर 85 में देखेंगे तो ढेर सारे ये लिखे हुए हैं। तो यहाँ पर क्या है, केवल आपको सिंपल सी बात है, भोजन प्लस आलय भोजनालय, छोटा आ के बाद में बड़ा आ गया तो बड़ा आ हो गया, ठीक है। सेवा प्लस अर्थ, बड़ा आ के बाद में छोटा अर्थ आ गया। इसका सिंपल सामने उसमें लिख दिया है कि मिलाए सजाती वर्ण स्वर हर्ष दीर्घ जो कोई, दोनों मिल दीर्घ बने दीर्घ Sandhi तब होए। माने सजातीय वर्ण जब आपस में मिलते हैं, सजातीय का मतलब जैसे छोटा आ बड़ा आ एक जाति के हो गए, छोटी ई और बड़ी एक जाति के हो गए, छोटा ऊ और बड़ा ऊ एक जाति के हो गए, तो ये आपस में जब मिलते हैं, चाहे छोटा हो या बड़ा हो, ह्रस्व हो चाहे दीर्घ हो, तो बड़ा हो जाता है और वहीं पर दीर्घ Sandhi होती है। स्टूडेंट्स, इसके बाद बात चलती है गुण Sandhi की, है ना। अब हम क्या है गुण Sandhi के बारे में बताएंगे। तो आपको गुण Sandhi कैसे पहचानना है, आपको पहले ही देखते ही गुण Sandhi कैसे पहचानेंगे। अगर आपने देख लिया कि ए, ओ और अर, अर मतलब रेफ जो होते हैं, हम्म, ये अगर आपको लगे मिल जाए तो समझ जाओ कि गुण Sandhi है। मतलब सीधी सी बात है, अगर किसी के सिर पर सिंगल टोपी है ना, एक बिन-, एक मात्रा ऊपर ऐसी लगी हो, हैं, एक जो वहां पर चूंदी की तरह जो तो लटक रही हो, समझ रहे हैं, चोटी लटक रही हो ऊपर, समझ जाओ क्या वो वहां कौन है, गुण Sandhi है। सिर के ऊपर एक ही मात्रा रहेगी, हम्म, तो गुण Sandhi है। मोटे तौर पर आप इतना देखो और उसे क्या है समझ जाओ। और बिना वहां पर क्या कोई रूल्स अगर आपको वहां पर ध्यान में नहीं रखना, मतलब इस तरीके से आपको ध्यान रखना क्या सिर में एक ऊपर क्या है, एक मात्रा है, दो टुकड़े करेंगे, उसके दो टुकड़े में क्या है, पहले देखा ना वहीं से करेंगे टुकड़े, और टुकड़े कर दिया, देखा कि अगर इसमें से क्या एक मात्रा जो है आती है सिर में ना, तो मतलब वहां से हम टुकड़े कर सकते हैं। टुकड़ा करने पर दो शब्द उसमें निकल आए, मतलब समझ जाओ क्या ये कौन है, गुण Sandhi. मतलब इसमें से ए, ओ और अर, ये होता है। छोटा आ रूल्स हमने इसमें लिखा है, छोटा स्लैश यहाँ पर बड़ा आ प्लस छोटी या बड़ी, छोटा ऊ या बड़ा ऊ और ऋषि। तो छोटा बड़ा के बाद में अगर छोटी या बड़ी आती है तो ए हो जाता है। छोटा आ बड़ा के बाद में अगर छोटा ऊ या बड़ा ऊ आती है तो ओ हो जाता है। छोटा आ और बड़ा आ के बाद में अगर री ऋषि की आता है तो अर हो जाता है। और इसके लिए हमने एक दोहा लिखा है कि आ आ के सामने ई ई ए हो जाए और अगर उ उ पड़े तो फिर ओ हो जाए। यदि आवे री सामने तो अर हो विकार, लृ आए तो अल बने गुण स्वर के प्रकार। ये लृ जो की बात आई है संस्कृत के लिए है, है ना, वहाँ पर अल हो जाता है। तो बच्चों अभी हम आपको बता रहे थे हिंदी में, जैसे बता रहे हैं तो हिंदी में क्या आपने देखा कि इसमें जैसे क्या है, नरेश है, आपने देखा एक ही मात्रा ऊपर लगी है ना, it means क्या है, गुण स्वर संधि होगी। अब उसको टुकड़ा किया नर, अब उसके बाद क्या हो जाएगा, ईस, तो नरेश, है ना। सूर्य प्लस उदय, सूर्योदय, ओ की मात्रा है, है ना। महा प्लस ऋषि, महर्षि। इस तरीके से ये क्या है, हम देख करके कि ए की मात्रा, ओ की मात्रा और आर की मात्रा, ये ये गुण स्वर संधि की पहचान हुई। अब कोई भी बात है, गुण के आगे क्या बात आ जाएगी, बात कोई क्या आएगी, वृद्धि की आएगी, बढ़ गया। वृद्धि का मतलब क्या हो गया, बढ़ना, माने एक मात्रा और बढ़ गई। ऊपर अगर एक मात्रा थी तो दो मात्रा हो गई ए में, कि जगह ए हो गया, ओ की जगह पर औ हो गया, है ना, वृद्धि हो गई, बढ़ा, बढ़ गया माना ए आई क्या हो गया, ए, ए और ओ की जगह पर क्या है, आई और औ हो जाएगा, हो जाएगा। हम्म? क्या हो जाएगा, ऐ और औ, माने ऊपर अब क्या है, दो दो मात्राएं लग जाएंगी, वृद्धि हो गई ना उन मात्राओं में, इसलिए क्या ये बात। तो बच्चों जैसे छोटा आ बड़ा आ के बाद में अगर ए आ जाएगा तो ए हो जाता है, मैंने शुरू में बताया था। छोटा आ बड़ा के बाद में अगर ओ आ जाता है तो औ हो जाता है। तो जैसे सदा प्लस एव सदैव, महाधन औषधि महौषधि। आपने देखा कि दो मात्रा है ना ऊपर सिर में, दा के ऊपर दो मात्रा है, है ना, हा के वहां पर क्या वो दो मात्रा है, तो क्या है ये ऐ और औ, ये दो क्या है, इन वर्णों को ध्यान में रखना है आपको। ये ही है, वृद्धि है, बढ़ना है। एक मात्रा ऊपर थी तो दो मात्रा हो गई, ठीक है, बढ़ गए। अब बच्चों इसी में से हम यण संधि की बात करते हैं। अब यह वृद्धि संधि के यहाँ पर इसके लिए हमने जो दोहा बनाया था कि आ आ के सामने ए ऐ ऐ हो जाए, वृद्धि संधि है में और तब ओ औ औ हो जाए, इसका ये रूल्स है। तो जैसे क्या है, एक धन एक, एक एक, और महाधन ओज महोज, सदा धन एव सदैव, ये इसके एग्जाम्पल जैसे हो जाएंगे। फिर यण संधि की बात आती है। अब यण संधि में बच्चों आपको बिल्कुल इस चीज़ का ध्यान रखना है, कैसे इसे पहचानें कि यण संधि कहाँ है। यण संधि में जब आप देखेंगे तो आपको ज़्यादातर जो यहाँ पर लेटर्स यहाँ पर इसमें क्या है मिलेंगे, संधि में क्या है, कहीं ना कहीं कोई आधा अक्षर आपको देखने को ज़्यादातर मिलेगा। सभी में रहता है, लेकिन क्या जैसे मान लीजिए कुछ में क्या है उसका दूसरा स्वरूप क्या समायोजित हो जाता है जैसे, लेकिन क्या है आपको सभी में देखने को मिला कि इसमें आधा अक्षर है समायोजित। जैसे क्या नदी पर अर्पण नद्यार्पण हो, द्या जो है दा और या से मिलकर के द्या बनता है, वो एक साथ में लिखा गया द्या बन गया। तो ऐसा बाकी क्या है सभी आप देखिए जिसमें भी आपको अत्यधिक अत्याचार ये सभी जो है प्रत्येक है, उपर्युक्त है, स्वागत है, ये सभी सुरक्ष है, सभी अन्वेषण सब किसमें जाएगा, सभी यण संधि के एग्जाम्पल हैं। इसका रूल्स ये होता है, मतलब आपको 90% क्या है, 100% आपको क्या है, आपको आधा अक्षर देखने को मिलेगा। हम्म और क्या है आपको इसकी पहचान क्या है कि इसमें या वा और रा, यावर, हम्म? या रब कर दो, क्या कर दो, या वा और रा, ये आपको मिल लेगा। या का इसको हम इसको या रब कह सकते हो, लेकिन या रब का इसलिए नहीं कह रहे ताकि क्या है ये कोडिंग इसलिए नहीं किया हमने ताकि क्योंकि इसमें सीरीज है वो सीक्वेंस गड़बड़ हो जाएगा। छोटा ई और बड़े ई के बाद में या कि छोटा ऊ या बड़ा ऊ के बाद में री सी के बाद में कोई क्या दूसरा स्वर आता है, मतलब इनको छोड़ करके, माने छोटा ई और बड़ा ई के बाद में कोई दूसरा स्वर आए, या छोटा ऊ और बड़ा ऊ के बाद में कोई दूसरा स्वर आए, या री सी के बाद में कोई दूसरा, मतलब जो ये स्वर है इन पर्टिकुलर इन्हीं स्वरों को छोड़कर कोई दूसरा, मतलब ऐसा नहीं कि पूरा का पूरा है ना कि ई और छोटा ई और बड़े ई के बाद में क्या ऊ ना आए या री सी ना आए, इसकी बात नहीं चल रही है। मतलब क्या अपने ग्रुप की बात चल रही है। इनमें से क्या है कोई दूसरा डिफरेंट अगर वावेल्स आता है तो ई और छोटी और बड़े ई की जगह पर या हो जाता है, छोटा ऊ और बड़ा ऊ की जगह पर वा हो जाता है, और री सी की जगह पर रा हो जाता है।
जैसे अति धन अधिक अत्यधिक, अति धन आचार अत्याचार। तो बच्चों जैसे क्या है, ती आपने देखा, ती बने छोटी ई और आ मिल करके या बन गया, है ना, बड़ा आ था तो बड़ा या हो गया। तो जैसे ती थी तो इसमें ती से में ये देखिए ता और ई मिलकर के छोटी ती बनी थी। अब छोटी ई तो क्या है, वो ई और आ मिलकर या बन गया, तो ता आधा हो गया कि नहीं हो गया, ठीक है। सुधन आगत स्वागत। तो इस तरीके से हम देखते हैं कि यण संधि की पहचान आपको क्या है, या वा और रा, अगर आपके पास आपको देखने को मिला वो क्या है, यण संधि है। यण संधि में मैंने बताया था मात्र प्लस आज्ञा मात्राज्ञा। और अब चलते हैं अयादि स्वर संधि में। अयादि स्वर संधि को आप कैसे पहचानेंगे? इसमें क्या है कि ज़्यादातर क्या होता है, इसमें तो पहली बात आप पहचाने कि अय आय औ आव होता है, अय आय अब आव। फिर से सुनिए, अय आय अब आव, ठीक है। अब इनकी जहाँ पर ये मात्राएं, इसमें क्या, इसके ऊपर ज़्यादातर क्या है, इसमें ऊपर की मात्राएं नहीं होती है ना, इसमें ऊपर की मात्राएं नहीं होती हैं। जैसे क्या है, ने प्लस अन नयन, नायक, भवन, पवन, ठीक है, ऐसे ज़्यादातर होते हैं, है ना। जब नाविक है, जैसे भावुक हैं, और ऐसा है एक आध जैसे। अब तो बच्चों होता है क्या है, इसके लिए क्या है रूल्स है कि ए ऐ ओ औ सामने मिलाए विजातीय स्वर, ए ऐ ओ औ, विजातीय मतलब उससे हटे करके दूसरे जो जात के स्वर कोई मिलते हैं, तो आय आय औ आव हों, और संधि अयादि स्वर मतलब क्या है, ए ऐ ओ औ के बाद में कोई दूसरा स्वर आ जाए तो एक ही जगह पर आय हो जाएगा, अ और या अय, और आय की जगह पर आय हो जाएगा, ओ की जगह पर औ हो जाएगा, और औ की जगह पर आव हो जाएगा। मतलब सीधी सी बात है, आय की बात जैसे से आयादि, आ सभी में देखिए आ अ अ भूले नहीं, अयादि, अय है ना, अय आदि, अय प्लस आदि अयादि है ना, ये आय आय अव आओ, तो भूलना नहीं कहाँ अयादि कहाँ पर होगा, जहाँ पर उसका नाम ही अय, अयादि, तो ऐसे शुरू होता है, अय आय अव आओ।
हम्म? तो इसमें से ने धन अन नयन, नय धन अक नायक, भो धन अन भवन और पौ धन अक पावक। स्टूडेंट्स, इस तरीके से हमने देखा कि ये स्वर संधि होती है। स्वर संधि के एग्जाम्पल्स आपकी बुक में दिए हैं, उन एग्जाम्पल्स को आप प्रैक्टिस कर लीजिए, दो चार बार पढ़ लीजिएगा। कॉन्सोनेंट में, कॉन्सोनेंट में जैसे हमने बताया था, जैसे आपने देखा कि फर्स्ट वर्ड में क्या है, हलंत लगी है, फर्स्ट पार्ट में हलंत लगी है, इट मीन्स वो कॉन्सोनेंट माने व्यंजन संधि है। अब इसके रूल्स में हम चलते हैं, है ना, कॉन्सोनेंट के रूल्स में चलेंगे। अब इसके रूल्स में ये है स्टूडेंट्स कि बहुत सिंपल सा फार्मूला ये है, जैसे मैंने बताया था कि वन प्लस वन मैंने पहले बताया था, वन क्या है, वन का मतलब क, च, ट, त और प, हम्म? इनका क्या बन जाना, का का गा बन जाना, च का जा बन जाना, टा का डा बन जाना, ता का दा बन जाना और पा का बा बन जाना। ये है पहला रूल्स कि वर्ग का पहला वर्ण क्या है, अपने ही वर्ग का तीसरा बन जाता है। माने क्या है, एक जो है तो तीन में कन्वर्ट हो जाएगा। इसका रूल्स है कि वन प्लस वर्ग मतलब वन का मतलब वर्ण का पहला वर्ण, प्लस थ्री मतलब तीसरा वर्ण, फोर मतलब चौथा वर्ण, स्वर मतलब वावेल्स कोई भी, अंतस्थ माने यारा लावा, मतलब one plus three slash four slash स्वर स्लैश अंतस्थ इक्वल टू थ्री। माने पहले वर्ण के बाद में अगर ये कुछ आता है, चाहे वर्ग का तीसरा वर्ण आए या चौथा आए या स्वर आए या अंतस्थ आए, तो पहला वर्ण क्या हो जाता है, थ्री में, थर्ड में, अपने ही ग्रुप के थर्ड में कन्वर्ट हो जाता है, चेंज हो जाता है। जैसे दिक प्लस गज है ना, दिक माने का के बाद में गा आ गया, का वर्ग का पहला वर्ण है और गा वर्ग का तीसरा, तीसरा वर्ण है, तो का के बाद में गा आ गया, तो का को क्या किसमें क्या है, का भी अब यहाँ पर गा में कन्वर्ट हो जाएगा, क्योंकि आधा का था तो आधा गा में कन्वर्ट हो गया। ये रूल्स है, ठीक है। इसके लिए हमने क्या है, पोएम जैसे बना दी थी, फार्मूला तो हमने आपको बता दिया वन। अब पोएम भी सुन, जैसे बता दें कि वर्ग के प्रथम यदि अक्षर के बाद कहीं तीसरा या चौथा कोई वर्ण आ जाएगा, वर्ग के प्रथम अक्षर के बाद में कहीं तीसरा या चौथा कोई वर्ण आ जाएगा। स्वर कोई आए या कि अंतस्थ वर्ण पड़े, प्रथम वो वर्ण खुद तीसरा हो जाएगा। हम्म, तो वर्ण के पहले अक्षर के बाद में यदि कोई तीसरा या चौथा वर्ण आ जाता है, स्वर कोई आ जाता है या कि अंतस्थ वर्ण आते हैं, तो पहला वर्ण अपने ही ग्रुप का तीसरा हो जाता है। ये पहला रूल्स है। जैसे पंच प्लस आब पंजाब, दिग प्लस अंबर दिगंबर, वाक प्लस जाल वाक जाल, दिग प्लस गज दिग्गज, ये सभी इसके एग्जाम्पल हैं। After then students second rules है, और सेकंड रूल में क्या है, इसमें से सेकंड रूल में हम क्या है, हमें देखना ये है कि वर्ण के पहले वर्ण का पांचवें वर्ण में कन्वर्ट हो जाना, यानी किसमें हो जाए, एक जो है जाकर के पांचवें में बदल जाता है, है ना। वर्ण का पहला अक्षर वहां पर क्या पांचवें में बदल जाए, ये है इसका रूल्स। जैसे वन प्लस नम, एक के आगे नम बने खुद का पंचम, क्या है, एक के आगे नम बने खुद का पंचम। एक के आगे या कि ना आए या कि माँ आए तो ना किस, तो वन पहला वर्ण क्या होता है, अपने पांचवें में कन्वर्ट हो जाता है। जैसे वाक प्लस मैं का है, वर्ण का पहला अक्षर है ना, वर्ण है, और माँ आ गया तो क्या है, का किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, का खा गा घा अंगा, का किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, अंगा में कन्वर्ट हो जाएगा। हम्म? ठीक है। जैसे जगत प्लस नाथ तो जगन्नाथ, तो ता किसमें, देखो आधा ता था तो आधा नाम ही कन्वर्ट हो गया। स्टूडेंट्स ता संबंधी जो तो वर्ण के जो नियम है इसमें क्या है, बहुत छोटा सा मैं आपको बता दूं कि ता वर्ण के सामने चल जड़ होए, हैं? चल जड़ को, को, कोई होए, है ना। यहाँ पर क्या थोड़ा सा मैंने यहाँ चेंज कर दिया था, तो वह क्या है, ता यहाँ पर ता वर्ण के सामने चल जड़ आ जाए तो सामने जो अक्षर पड़े तद वही बन जाए। ता और दा के साथ की बात थी, ता दा ता वर्ण के बाद में या दा वर्ण के बाद में क्या होता है, रूल्स है कि अगर कोई भी च आए कि ला आए कि जा आए कि डा बने कोई आए तो क्या है, ता जो है तो अपने सामने वाले अल्फाबेट के अकॉर्डिंग चेंज हो जाता है।
हम्म? कैसे? जैसे आपको हमने इसमें बताया कि ता के बाद में चा अगर आ जाएगा तो च बन जाएगा, ता के बाद में अगर ला आएगा तो लल बन जाएगा, ता के बाद में अगर जा आएगा तो जज बन जाएगा, ता के बाद में क्या ड आएगा तो डड बन जाएगा। जैसे उत प्लस चारण उच्चारण, उत धन लाश उल्लास, शत धन जन सज्जन, उत धन डीय उड्डीय। स्टूडेंट्स, छा संबंधी जो नियम ये है कि स्वर प्लस छ तो क्या हो जाता है, स्वर के बाद में अगर छ आता है छा छतरी का, तो वहां पर क्या है, उनके बीच में क्या है, चा आ जाता है। हम्म? जैसे अनु प्लस छेद अनुच्छेद, स्वधन छंद स्वच्छंद, तो चा अपने आप वहां पर आ जाता है। माने स्वर के आगे छा पड़ा तो चा आया शरमाए, स्वर के आगे छा पड़ा तो चा आया शरमाए, शर्माते हुए आ गया, वहां पर कोई भी नहीं है, नहीं, अपने आप आ गया। अभी तक आपने क्या सुना था, उसमें परिवर्तन होता है, चेंज हो जाता है। यहाँ पर क्या वो आ गए शर्माते हुए, है ना। बाकी रूल्स में क्या है, कोई वर्ण एक्स्ट्रा अपने आप नहीं आता, लेकिन यहाँ पर चा अपने आप आ गए शर्माते, आ गए बीच में घुस गए, है ना। अब माँ के संबंध में जो नियम है, इसमें क्या है, इसमें नियम ये है कि माँ के बाद में अगर कोई स्पर्शी वर्ण आता है, स्पर्शी वर्ण आप लोगों को मैंने बताया था का से लेकर के माँ तक के वर्ण जो होते हैं उनको स्पर्शी वर्ण कहा जाता है। तो माँ अपने क्या होता है, पांचवें वर्ण में कन्वर्ट हो जाता है। हम्म, जैसे किम प्लस कर किंकर। हम्म, दूसरा रूल है कि माँ के बाद में अगर अंतस्थ या ऊष्म, अंतस्थ मतलब यारा लावा, ऊष्म मतलब तीनों सा और हा, अगर ये आ जाते हैं तो माँ किसमें अनुस्वार में बदल जाता है, बिंदी पर लग जाती है। सम प्लस योग संयोग, है ना। आफ्टर then students, अब हम जो है जब देखते हैं सेवन्थ के बाद में एट्थ नंबर के, एट्थ नंबर में देखिए, जैसे आपको बता रहे थे सा सनौते का सा षटकोण का, ये संबंधित जो रूल्स है, माने छोटा आ या बड़ा आ के बाद में, है ना, इनको छोड़ करके, इनको छोड़ करके अगर कोई दूसरा स्वर हो और फिर सा सनौते वाला आए तो वह सा षटकोण में कन्वर्ट हो जाता है। जैसे वी प्लस सम विषम, ऐसे ना का णा बदलने, बदलने का जो नियम है, री ऋषि या रा और सा षटकोण का, इसके बाद में अगर ना आता है तो ना णा में चेंज हो जाता है। परिप्रश्न नाम परिणाम। विसर्ग के लिए बच्चों देखते ही कैसे आप समझ जाएंगे कि इसमें विसर्ग है। देखिए रूल्स कुछ नहीं आता, रूल्स केवल आपको क्या करना है कि रूल्स के आधार पर आपको कन्वर्ट करना, चेंज करना है। हम्म? विसर्ग को जैसे कैसे, केवल आपने देखा कि कहीं पर मैंने आपको बताया था ओ की मात्रा है, आधा सा सनौते का है, आधा सा षटकोण का है, <coughs> आधा क्या है सा सलजम का है या रेप है। इनको क्या करो आप रिमूव कर दो सीधे। रिमूव करने के बाद आपको दो टुकड़े मिलेंगे, हम्म? माने उसी पर आप विसर्ग लगा दो। इनको रिमूव करने के बाद विसर्ग लगा दो, आपको देखिए क्या है, आपकी आधी विसर्ग संधि तो वैसे हो गई। ओ शासनौते की मात्रा, सा षटकोण के नहीं, ओ है शासनौते की मात्रा, सा ओ ओखली की मात्रा होगी ना, सा सनौते का आधा सा सनौता है, सॉरी वहां पर मैंने जो गलत बोल दिया था, साधा यहाँ पर आधा सा सनौते का हो गया, आधा सा षटकोण का हो गया, आधा सा सलजम का हो गया, या कि रेप ये है। तो इसे क्या है, इनको हटा दो, ऐसी पर डॉट लगा दो इनकी जगह पर, तो दो टुकड़े कर दो तो अपने आप क्या है विसर्ग संधि का संधि विच्छेद हो जाएगा। पहचानना भी है तो अगर इनमें से क्या है ये वर्ण हैं बीच में, इसका मतलब समझ जाओ क्या है कि 95% आप आपका विसर्ग संधि है। थोड़ा बहुत जैसे आपको जैसे स्वर संधि में है ना ओ की मात्रा जहाँ पर हो जाती है तो वहाँ पर बस आपको डिफरेंट समझ में आएगा, वहाँ डिफिकल्टी वहाँ पर हो सकती है, लेकिन क्या फिर भी अपने आप ही समझ में आ जाता है। जैसे निरर्थक, निधन अर्थक, निर्धन, निधन धन, रेफ आपने देखा है, आपने तुरंत देखा ना, ओ की बातें जैसे आ जाएगी, ओ में क्या जैसे क्या है पयोद, पयाह प्लस द, मनोरथ, मना प्लस रथ, अधोगति, अधा प्लस गति। तो ये क्या है, इसी तरीके सा में चेंज होने की बात है, सहस्रनौते का भी है। तो आप 90% मैंने आपको बता दिया, इस तरीके से आप देखिए। केवल इसके बाद आपको इसमें से जो रूल्स है तो रूल्स में आपको मैंने बुक में आपको बता दिया है, है ना, इसके रूल्स हैं।
और बुक में क्या है, फोटो में मैंने में लिख दिया है एक फार्मूले के रूप में। और फार्मूले के रूप में आपने देखा क्या है कि किस तरीके छोटा आ के बाद में, यानी विसर्ग के पहले छोटा अगर हो, आ होता है, बाद में आ हो या कि थर्ड फोर्थ फिफ्थ जो है या अंतस्थ वर्ण हो तो क्या वो हो जाता है। हम्म। इसी तरीके से स्वर के क्या विसर्ग के पहले स्वर हो, फिर बाद में चा या छा आए तो सा हो जाता है। हाँ। विसर्ग के बाद में अगर ता या कि सा सरौते का है तो सा सरौते का हो जाता है। विसर्ग के बाद में सा षटकोण के लिए क्या है, अगर विसर्ग के पहले ई या उ होता है और फिर बाद में का कबूतर का, खा खरगोश का, टा टमाटर का, ठा ठठेरे का, पा पतंग का और फा फल का, ये वर्ण आते हैं तो वह विसर्ग क्या है, सा षटकोण में कन्वर्ट हो, कन्वर्ट हो जाता है। विसर्ग कहाँ पर क्या होता है, गायब हो जाना, लोप हो जाना। इसका मतलब क्या है, जैसे छोटा आ विसर्ग के पहले अगर छोटा आ या बड़ा आ है, है ना, इसके बाद में कोई दूसरा स्वर आ जाए विसर्ग के बाद में तो वहाँ पर विसर्ग नहीं रहता। जैसे क्या, अतः प्लस एव अतएव। इसके बाद क्या दीर्घ जैसे ना सब जो है वहाँ पर कोई जो है अल्फ़ाबेट जो होता है स्वर कैसे बड़ा कैसे हो जाता है, माने विसर्ग के बाद में क्या है रा हो, माने विसर्ग पहले, विसर्ग के पहले पहले से स्वर हो, अब विसर्ग के बाद में रा रथ का हो, है ना, तो वहाँ पर क्या है विसर्ग वहाँ पर हट जाता है और साथ में क्या जो जो स्वर होता है वो बड़ा हो जाता है। जैसे निधन रोग नीरोग हो जाता है। आप लोग निधन रज नीरज। हम्म, अब यहाँ पर क्या है नीरोग, तो निरोग लिखा जाता है ना, बहुत से लोग लिखते हैं छोटी नहीं लिख देते हैं। अब आप लोगों को समझ में छोटी नहीं लिखना गलत है, निरोग ना ही है, क्या है नीरोग है। क्या होता है बच्चों, नीरोग। आफ्टर देन स्टूडेंट्स विसर्ग में का में से परिवर्तन ना होना, जैसे तो यदि विसर्ग से पहले छोटा आ अनार का है और बाद में का है या कि पा पतंग का है तो वहाँ पर क्या है विसर्ग जैसा का तैसा रहता है। ध्यान रखिए, जैसे प्रातः काल, प्रातः प्लस काल, अंतःकरण, अंतः प्लस करण। हम्म? तो ये रूल क्या है, माने विसर्ग के पहले स्वर है आ है और विसर्ग के पहले आ अनार का है, छोटा आ है, और इसका विसर्ग के बाद में क्या है का कबूतर का कि पा पतंग का होता है, तो विसर्ग क्या लिखा रहता है उसे नहीं हटाया जाता। ये बच्चों इस तरीके से आप लोग देखिए जितने भी एग्जाम्पल्स हैं इनकी प्रैक्टिस करिए और रूल्स को आप क्या है बहुत इजी गोइंग से पढ़ने की कोशिश करिएगा और थोड़ा सा दिमाग में बना करके रखिए। जैसे मैंने बताया ठीक है, उसे ज़्यादा जो है तो टेंशन में नहीं, रटने में नहीं, बल्कि आप क्या एक कागज़ में लिख लिख करके प्रैक्टिस कर लीजिए देख करके रूल्स। और रूल्स अगर आपके दिमाग में फीड हो गए, फार्मूले के रूप में आप उसे रखिए, लर्न मत करिए ज़्यादा, उससे क्या है केवल दिमाग में रखने की बात है, फार्मूले के रूप में रखिए कि ये इस इस तरीके से क्या, जैसे मैंने जो आपको फार्मूले के रूप में बना करके दे दिया है मैथ्स के जैसे आप फार्मूले होते हैं उसी तरीके से आप यहाँ पर क्या है थोड़ी प्रैक्टिस कर लीजिए और उसी को देख करके आपने एग्जाम्पल्स बुक में दिए गए उन्हें एग्जाम्पल्स के आधार पर और प्रैक्टिस करिए। Okay students.